चुनी हुई सरकार आम आदमी पार्टी की सरकार अरविंद केजरीवाल की सरकार के खिलाफ एक बहुत बड़ा राजनेतिक शड्यंत्र प्लान किया जा रहा है हमें विश्वस्निय सूत्रों से पता चला है कि आने वाले कुछ दिनों में केंद्र सरकार भारतिय जन्ता पार्टी शासित केंद्र सरकार दिल्ली में राष्ट्रपती शासन लगाने वाली है इसके कई संकेत पिछले कुछ दिनों से दिख रही है हम पिछले कई दिनों से देख रही है कि दिल्ली में किसी भी अफसर की पोस्टिंग नहीं हो रही है जो IAS अफसर है उनकी पोस्टिंग MHA द्वारा कंट्रोल्ड होती है लेकिन पिछले कई महीनों से किसी भी senior IAS अफसर की posting दिल्नी में नहीं हो दूसरी बाद दिल्नी के अंदर कई विभाग खाली है वहाँ पर अफसर पोस्टिड नहीं है लेकिन फिर भी दिल्नी के अंदर किसी भी अफसर को नहीं लगाया जा रहा तीसरी बाद LG साहब पिछले एक हफ़ते से MHC को बार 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 बिना किसी कारण के दिल्नी सरकार को लेके चिठियां लिख रहे है कहते हैं कि मंतरी गण मीटिंग में नहीं आते कहते हैं कि मुझे चर्चा करनी है मैंने मीटिंग पर बुला रहा हूं यह मीटिंग में नहीं आ रहे हैं यह वही LG साहब है जो कोट में खड़े होके कहते हैं कि यह ट्रांसफर्ट सब्जिक्ट है मेरा इससे कोई लेना देना नहीं है तो जब आप कोट में कहते हैं कि आपका पानी के मुद्दे से पल्यूशन के मुद्दे से कोई लेना देना नहीं है जब वो ट्रांसफर्ट सब्जिक्ट है तो आप MHA में उसके बारे में चिठी क्यों लिख रहे हैं चौथा दिल्ली सरकार के अफसरों ने Model Code of Conduct का बहाना बना कर किसी भी मीटिंग में आना बंद कर दिया है चाहे वो कितने ही important मुद्दे पर हो आखरी चीज हमने देखा कि किस तरह से एक बीसों साल पुराने केस को उठा कर दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल के निजी सचिव को बर्खास कर दिये तो ये सारे लक्षन दिखा रही है कि एक बहुत बड़ी साजिश हो रही है दिल्ली की सरकार को गिराने की साजिश हो रही है अर्विंद केजरिवाल की सरकार को गिराने की साजिश हो रही है और दिल्ली में राश्ट्रपती शासन लगाने की साजिश हो रही है और यही कारण है कि अर्विंद केजरिवाल जी को जूटे आरोपों के साथ फरजी आरोपों के साथ बिना किसी प्रमाण के ED ने गिरफ़तार किया है केंदर सरकार ने गिरफ़तार किया है क्यों? क्योंकि भारतिय जंता पर्टिय जानते हैं कि वो कितना भी जोर लग उन्होंने ये देख लिया है कि चाहे 2013 का चुनाव हो चाहे 2015 का चुनाव हो चाहे 2020 का चुनाव हो यहां 2022 में हुआ MCD का चुनाव हो के दिल्ली के लोग अर्विंद केजरिवाल से प्यार करते हैं, दिल्ली के लोग आमादमी पार्टी को पसंद करते हैं और दिल्ली के लोग भारते जमता पार्टी की हर संभव कोशिश के बाद आमादमी पार्टी को ही वोट देते हैं, अर् पीजेपी को पता चल गया है, अब इनको पता चल गया है कि ये दिल्ली में चुनाव जीतने वाले नहीं हैं, इसलिए ये लोग साज़िश कर रहे हैं कि दिल्ली की चुनी हुई सरकार, दिल्ली की चुनी हुई लोकप्रिय सरकार, अरविंद केजरिवाल की सरकार को गिराया दूसरा कारण अर्विंद केजरीवाल की सरकार के खिलाख जो ये शडियंत्र हो रहा है वो है अर्विंद केजरीवाल की सरकार के काम चाहे वो फ्री बिजली देना हो, 24 घंटे बिजली देना हो, फ्री पानी देना हो, बच्चों को अच्छे सरकारी स्कूल देना हो, महला क्लिनिक में फ्री इलाज देना हो, महिलाओं को फ्री बस यात्रा देना हो, बुजर्गों को फ्री तीर्थ यात्रा देना हो इन लोगों को पता है कि ये कितनी भी कोशिश कर लें, दिल्ली छोड़िये, किसी भी अपने राज में ऐसी पॉलिसीज को लागू नहीं कर पाएंगे, सबसे बड़ा इनको खत्रा हो रहा है अरविंद केजरिवाल जी के वादे से, जो इन्होंने दिल्ली की महिलाओं को अरविंद केजरिवाल जी ने वादा किया है, कि हर महीने हजार रुपे दिल्ली की हर महिला को मिलने वाले हैं, और इन पॉलिसीज को रोकने के लिए, दिल्ली की महिलाओं को हजार रुपे मिलने से रोकने के लिए, आज ये राजनेतिक साजिश रची जा रही है लेकिन मैं भारतिय जनता पार्टी को चेतावनी दे दूँ कि दिल्ली में राष्ट्रपती शासन लगाना गैर कानूनी होगा गैर सम्विधानिक होगा और दिल्ली की जनता के जनादेश के खिलाफ होगा दिल्ली की जनता ने अर्विंद केजरिवाल जी को आमादनी पार्टी को एक पष्ट जनादेश दिया है इस जनादेश के तहट कुछ ही दिन पहले 17 फरवरी को दिल्ली विधान सभा में फ्लोर टेस्ट करके confidence motion लाके अर्विंद केजरिवाल की सरकार ने अपनी majority को साबित किया है ये बिल्कुल साफ है कि भारत के सम्विधान के तहट किसी की किसी सरकार की majority होते हुए किसी सरकार के पास जब उनके house का confidence होता है तो राष्ट्रपती शासन नहीं लगाया जा सकता 2016 में भी उत्राखंड में जब राष्ट्रपती शासन लगाया गया था तो उत्राखंड हाई कोट ने floor test order किया था और सरकार के प्लास floor test में confidence motion success होने के बाद राष्ट्रपती शासन के आदेश को खारिज कर दिया गया था अर्विंद केजरिवाल के पास दिल्नी विधान सभा में overwhelming majority है अर्विंद केजरिवाल दिल्नी विधान सभा का overwhelming confidence enjoy करते हैं तो मैं भारतिय जनतापाटी को ये बता दूँ कि अगर आप ये राजनेतिक साजिश करने की कोशिश करते हैं तो वो गैर कानूनी होगा गैर सम्विधानिक होगा और दिल्नी की जनता के सपष्ट जनादेश के खिलाफ होगा दूसरा मैं दिल्नी के लोगों को भी बताना चाहती हूँ कि आपको इन राजनेतिक साजिशों से डरने की जरूरत नहीं है जब तक अरविंद केजरिवाल जी दिल्नी के बेटे के तौर पे खड़े हैं चाहे वो जेल के अंदर हो चाहे वो जेल के बाहर हो वो दिल्नी वालों के हक की लड़ाई लड़ते रहेंगे चाहे हमें इस लड़ाई को सड़त पर लड़ना पड़े चाहे हमें इस लड़ाई को कोट में लड़ना पड़े चाहे हमें इस लड़ाई को संसद में लड़ना पड़े लेकिन दिल्नी वालों को उनका हक मिलके रहेगा दिल्ली की महिलाओं को जो अर्विंद केजरीवाल जी ने हजार रुपे महीने देने का वादा किया है ये अर्विंद केजरीवाल की गैरंटी है दिल्ली की महिलाओं को हजार रुपे महीने जरूर मिलेंगे चाहे भारतिय जनता पार्टी कितने भी शड्यांत्र कर ले चाहे आम आदमी पार्टी की सरकार को गिराने की राश्टरपती शासन लाने की कितनी भी कोशिश कर ले लेकिन अर्विंद के जरिवाल दिल्ली की महिलाओं को उनका हक दिल्ली की महिलाओं को उनका हजार रुपया महीना दिल्वा के रही है तो इस नहीं हो रही है कि कभी कोई एक चीज होती है तो इंसान सोचता है कि हो सकता है कि अफसर दिल्ली में पोस्ट नहीं हो रहे हैं उसके बाद दूसरी की चीज हमें दिखी कि बहुत सारे प्रमुख विभाग खाली होने के बाद अफसरों के सीनियर अफसर तीन तीन चार चार बड़े विभाग होल्ड कर रही है तेकिन फिर भी दिल्ली के अंदर पिछले कई महीनों से कोई ट्रांसफर पोस्टिंग नहीं हो रही है फिर पिछले हफ़ते एल जी साहब का बे बुनियाद आरोप लगाते हुए मेचे को बार बार चिठियां लिखना मुख्यमंत्री के निजी सचिव को हटाए जाना ये सब इस बात के लक्षन है कि दिल्ली की सरकार को गिराने की साजिश हो रही है अर्विंद केजरिवाल जी के गिरफतारी के नाम पर ये लोग ये अब दिखाना चाह रहे हैं कि दिल्ली में संविधानिक संकट हो गया है ये क्यों दिखाना चाह रहे हैं क्योंकि इनको पता है कि ये कितनी भी कोशिश कर लें ये कितनी भी प्रयास कर लें कितने भी नेताओं को पार देंंगे कितने भी वादे कर दें लेकिन डिली तुन अफ्रय के लोग अपना वोट अपने बेटे अपने भाई अर्वंद केज़ी वाल को ही डेनें वाले हैं द्ली के लोग बटन जाडू पर ही दमाने वालें मैं आप जो constitutional experts हैं वो यही कह रहे हैं कि प्रेज़ेंट गूल डली में इंपोस नहीं हो सकता है लेकिन उसके साथ साथ यह भी बात जोड़ी जा रही है कि अपना काम गेल से डर सकते हैं तो आप लोग कोट क्यों नहीं जा रहे हैं तिहार गेल को मिनी सेक्रेटरियेट या टे कि दिल्ली में राष्ट्रपती शासन नहीं लगाया जा सकता 17 फरवरी को floor test हुआ है अर्विंद केजरिवाल मुख्यमंत्री के तौर पे एक overwhelming confidence अपने house का enjoy करते हैं और यह सारा शड्यंत्र दिल्ली की चुनी हुई सरकार के काम रोकने के लिए है अर्विंद केजरिवाल ज अबादे को रोकने के लिए है दिल्ली में फ्री बिजली रोकने के लिए है महिलाओं के लिए फ्री बस्यात्रा रोकने के लिए है फ्री तीर्थ्यात्रा रोकने के लिए है यह पूरा राजनेतिक शड्यंत्र अर्विंद केजरिवाल जी की गिरफतारी दिल्ली की चुनी ह को गिराने की एक साजिश है और अगर आपने हमारा यूटूब चैनली तक सब्सक्राइब नहीं किया है तुर्ण इसको सब्सक्राइब लेजिए और पैल आइकन भी दबा देजिए अगली अप्लोड लोग आपको आपका मुश्क्राइब करें और अगर आपने हमारा पेसर करें ढर्द करू एक इसमीम एसरो करूब आपने इसमीप एजए, कर lenses एक moist 언제 stroll में इस एकी खवता है एक जएर एक सबस्वाद हमारा इसंग।